हेलो एवरीवन, आज हम एक बहुत ही आसान सा एक टॉपिक पढ़ेंगे। हमने पिछली क्लास में पढ़ाई करी थी मैटर के बारे में, मतलब पदार्थ के बारे में हमने पढ़ाई करी थी। आज हम जानेंगे कि क्या ये पदार्थ शुद्ध होते हैं। शुद्ध का मतलब इंग्लिश में होता है प्योर होते हैं कि नहीं। अगर ये शुद्ध होते हैं तो क्या एग्जाम्पल्स हैं, नहीं होते हैं तो क्या होता है। तो आज हम ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे। थोड़ा सा एक रिवाइज और कर लेते हैं। हमने पिछली क्लास में मैटर के बारे में जाना था। वो सारी चीज़ें ऐसी होती है जिनका अपना मास भी होता है और वो कोई ना कोई जगह भी लेते हैं अपने आसपास। तो ये सारी चीज़ें हो जाती हैं मैटर, ये सारी चीज़ें हो जाती हैं पदार्थ, इनको हम पदार्थ बोलते हैं। अब क्या ये पदार्थ शुद्ध है, हमें ये जानना है। तो हम शुद्ध को हम बोल सकते हैं प्योर सब्सटेंस। क्या हमारे आसपास सारी जितनी भी पदार्थ है वो सब प्योर या शुद्ध है या नहीं? अगर शुद्ध है तो कैसी होती हैं, शुद्ध नहीं है तो कैसी होती हैं, हम ये सारी चीजें जानेंगे। मतलब दो प्रकार की तो चीजें हमें समझ में आ ही गई हैं। एक प्रकार होता है सारी चीजों का शुद्ध और दूसरा होता है अशुद्ध, जिनको हम इम्प्योर बोलते हैं। ठीक है, तो अभी हमने दो चीजों में अपने मैटर को आगे की तरफ क्लास को हम लेकर जा रहे हैं। तो आगे की तरफ हम दो चीजों में हमने डिवाइड कर दिया है अपने ये सारे, अ, पदार्थों को। तो एक हम सबसे पहले शुद्ध पदार्थ के बारे में चलो अब हम बात कर लेते हैं। जब भी आपके सामने कोई भी पदार्थ आए और अगर वो आपको पहचानना हो कि वो शुद्ध है, तो आपने हम सबसे पहले देखना है कि वो सारी चीजें जो है वो किस चीज से बनी है। अगर उन सब के अंदर सब कुछ यूनिफॉर्म है, सब कुछ एक जैसा है, एक समान है, तो वो सारी हो गई है प्योर सब्सटेंस, वो सारी चीजें हो गई हैं शुद्ध पदार्थ। जैसे उन सब के अंदर जिन भी चीजों से मिलकर, छोटी-छोटी चीजों से मिलकर, अगर एक चीज से मिलकर सामान वो बना है, वो पदार्थ बना है, तो वो बन जाता है हमारा प्योर सब्सटेंस, वो बन जाता है हमारा शुद्ध पदार्थ। अब अगर वो एक चीज से मिलकर ही बना है तो उस चीज की वजह से जितनी भी उसके आसपास प्रॉपर्टीज करी जाएँगी वो सारी सेम होंगी, भले ही फिजिकल मतलब उसका शेप, उसका साइज, आकार, प्रकार किस तरीके से वो है, वो सारी चीजें, और उसके अंदर जो भी चीजें हैं वो सब भी एक समान अगर हैं तो वो सारी चीजें हो जाएँगी हमारे लिए शुद्ध पदार्थ। अब बहुत सारे एग्जाम्पल्स हम लेकर चलेंगे और बहुत सारे एग्जाम्पल्स के साथ हम समझेंगे। कुछ एग्जाम्पल मैं लिख लेती हूँ, जैसे एलिमेंट्स।
इनको हम तत्व बोलते हैं। तो जैसे ये तत्व हो गए, बहुत सारे तरीके के तत्व होते हैं, जैसे sodium, magnesium, calcium, potassium, oxygen, बहुत सारे तरीके के हमारे तत्व होते हैं। हम इन तत्वों को भी आगे और प्रकार के पढ़ेंगे। और हमारा दूसरा एग्जाम्पल हो जाता है यौगिक, मतलब कंपाउंड्स। तो ये दोनों एग्जाम्पल्स हैं, मतलब ये सारे हमारे एलिमेंट्स भी और कंपाउंड्स भी, मतलब हमारे तत्व और यौगिक दोनों ही हमारे हो गए हैं शुद्ध पदार्थ। ठीक है, अब हम थोड़ा सा और इन सब के बारे में जान लेते हैं और अब हम पढ़ते हैं थोड़ा सा एलिमेंट्स के बारे में, मतलब हम इन तत्वों के बारे में जानते हैं, ये कहाँ से पाए जाते हैं, कितने प्रकार के होते हैं। जो तत्व होते हैं वो हमारे, वो बेस, वो बनते हैं एक चीजों, एक ही चीज से। तो कभी भी डेफिनेशन आएगी तो आप लिख सकते हो made up of one kind of atom, मतलब एक ही चीज से, जितना सबसे छोटा सा छोटा जो इसके अंदर कण होता है वो भी एक ही समान चीज से मिलकर बनता है। मतलब कण कण उसके जो भी हमारा सब्सटेंस है, जो भी हमारा पदार्थ है, वो एक ही चीज से मिलकर बना है। ठीक है, तो अब हम इसके बारे में और जान लेते हैं। तो अब ये हमारे ज्यादातर तीन तरीके के हमारे तत्व होते हैं। पहला होता है हमारा मेटल्स। जो मेटल्स होते हैं वो ज्यादातर लस्चरस होते हैं, मतलब बहुत चमकीले होते हैं, बहुत अच्छी शाइन होती है, बहुत चमकते हैं, बहुत अच्छे कंडक्टर होते हैं, मतलब इसमें से हीट और गर्माहट और जो बिजली है ये आसानी से इनमें से निकल जाती है। ये हमारे तारों में ज़्यादातर यूज होते हैं और बहुत अच्छी इनकी मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट भी होता है, मतलब भाप अच्छी बना लेते हैं, बहुत बड़ी अ, मात्रा में टेम्परेचर को वो ले जाते हैं, तापमान को वो ले जाते हैं। तो ये ज़्यादातर हमारे मेटल्स के हमारे कुछ हो गए हैं प्रॉपर्टीज, कुछ हमने समझा है। बहुत अलग-अलग तरीके के मेटल्स भी होते हैं। ज़्यादातर जो मेटल्स होते हैं वो सॉलिड होते हैं, ठीक है, बट हम इनके बारे में और भी जानेंगे बड़ी क्लास में, अभी हम थोड़ा सा ही समझेंगे कि मेटल्स क्या होते हैं। दूसरी प्रकार होती है तत्वों की नॉन मेटल्स। जो मेटल्स होते हैं ना और नॉन मेटल्स, ये दोनों आपस में बिल्कुल अलग होते हैं। अगर मेटल्स लस्चरस हैं तो नॉन मेटल्स लस्चर नहीं है, मतलब ये बिल्कुल नहीं चमकते। हीट और इलेक्ट्रिसिटी बिल्कुल नहीं पास करती है, इनमें से नहीं गुजरती है, ये हमारे कंडक्टर नहीं है। अ, ये ज़्यादातर सॉलिड लिक्विड गैस तीनों में पाए जाते हैं और, और भी बहुत सारी तरीके के डक्टाइल नहीं होते हैं, मतलब इनको अ, छोटे-छोटे तारों में नहीं बनाया जा सकता, फोल्ड नहीं हो सकते ये। तो ये सारी चीजें हैं जो हम नॉन मेटल्स में हमने समझेंगे और हमने बड़ी क्लास में समझेंगे। बस मैं आपको थोड़ा सा मतलब बता रही हूँ कि ये जो तत्व होते हैं, ये जो शुद्ध पदार्थ होते हैं, ये कितने कितने प्रकार के होते हैं। फिर हमारा जो तीसरा आया है, तीसरा आया है हमारा तत्व जिसका जो प्रकार है मेटलॉइड्स। मेटलॉइड्स दोनों चीजें होती हैं जो आ, हमारी मेटल्स की भी सारी खूबियां उनमें उनके अंदर होती है और इसी प्रकार नॉन मेटल्स की भी सारी खूबियां होती हैं इनके अंदर। ठीक है, तो ये हो गई है हमारे तीन प्रकार के तत्व, मेटल्स, नॉन मेटल्स और मेटलॉइड्स। ठीक है, तो ये तो हो गया हमारा एक एग्जाम्पल जो हमने पढ़ाई करी है एलिमेंट्स की। दूसरा एग्जाम्पल की तरफ हम चलते हैं। दूसरा एग्जाम्पल हम लेते हैं कंपाउंड का मतलब कि यौगिक। अब हम समझते हैं कंपाउंड्स या यौगिक क्या होता है। कंपाउंड, अब एलिमेंट और कंपाउंड में तत्व और जो हमारा यौगिक है इनके अंदर सिर्फ एक ही मेजर डिफरेंस है। इनका डिफरेंस ये है कि ये दो या दो से ज्यादा तत्वों से मिलकर बने हैं। तो दो या दो से ज्यादा तत्वों से मिलकर बने हैं। ठीक है, अब ये इनके अंदर तत्व है, तत्व तो हमारे प्योर सब्सटेंस है, तत्व हमारे शुद्ध पदार्थ हैं। अब इनके अंदर यही शुद्ध पदार्थ अगर आ जाते हैं तो जरूरी नहीं है कि ये भी शुद्ध ही रहे। शुद्ध वो तब रहेंगे जब हमें पता होगा कि वो कितने तरीके से मिलकर आगे आए हैं, कैसे वो आपस में कंबाइन करे गए हैं। चलो हम इसको आसान बनाते हैं और आसान भाषा में पढ़ते हैं। जैसे मैंने एग्जाम्पल लिया सोडियम क्लोराइड का, ठीक है, तो ये एक हमारा यौगिक है जिसके अंदर दो एलिमेंट्स मैंने मिलाए हैं, एक मिलाया है सोडियम और दूसरा मिलाया है मैंने क्लोरीन। ठीक है, ये दो हमारे तत्व हैं। अब ये सोडियम और क्लोरीन जो मिले हैं ये आपस में जो कंबाइन करे गए हैं वो एक प्रॉपर प्रपोर्शन में, मतलब कितना हमें सामान चाहिए उतने ही प्रपोर्शन में मिलाए गए हैं, ना कम ना ज्यादा। हमें पता है कि कितने प्रपोर्शन में ही, कितनी मात्रा में इनको मिलाया जाएगा। ये समझना बहुत जरूरी है, उससे हमें पता चल जाएगा कि ये एक यौगिक हमारा शुद्ध पदार्थ है।
इसी वजह से हम इसको अशुद्ध नहीं बोल सकते, क्योंकि हमें पता है कि हमने इसको कितनी मात्रा में आपस में मिलाया है। ठीक है, अब हमने दो तत्वों को आपस में मिलाया है तो हम इनको अलग भी कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता है कि हमने कैसे मिलाया है, हम इनको बिल्कुल अलग कर सकते हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हो गए, हमने प्योर सब्सटेंस के बारे में, हमने शुद्ध पदार्थ के बारे में जाना है, एलिमेंट्स के बारे में जाना है, तत्व के बारे में, और कुछ चीजें हमने यौगिक के बारे में जानी है कि ये सब क्या होते हैं और ये शुद्ध पदार्थ क्यों हैं। ऐसा क्वेश्चन, ऐसा सवाल आ सकता है आप सबके पास कि ये शुद्ध क्यों है। ये इसलिए शुद्ध है क्योंकि ये एक चीज से मिलकर बने हैं, वन काइंड ऑफ एटम से, और इनकी जो प्रपोर्शन है, इनकी जो मात्रा है वो सिमिलर है, वो बिल्कुल यूनिफॉर्म है, बिल्कुल एक समान है और इनके अंदर की प्रॉपर्टीज भी बराबर हैं। इसी वजह से हम इनको बोल सकते हैं कि ये हमारे शुद्ध पदार्थ हैं। तो अब हम चलते हैं हमारे मैटर की जो दूसरी प्रकार है, मतलब अब हम जानते हैं इम्प्योर सब्सटेंस के बारे में, अशुद्ध पदार्थ के बारे में। हम इनके भी बहुत सारे एग्जाम्पल पढ़ेंगे। अशुद्ध प्रकार बनते हैं दो या दो से ज्यादा, दो या दो से ज्यादा। अब वो हमारे प्योर सब्सटेंस भी हो सकते हैं, हमारे शुद्ध प्रकार भी हो सकते हैं, पर वो अगर शुद्ध प्रकार हैं तो वो कंपाउंड बन गए, हमारे यौगिक बन गए। यौगिक तब बनते हैं जब हमें पता होता है कि हमने उसको कितनी मात्रा में लिया है, पर अशुद्ध तब बनते हैं जब हमें नहीं पता होता है कि हमने उसको कितनी मात्रा में लिया है। हमने उन दोनों को मिलाया है, हम उन दोनों पदार्थों को मिलाया है और मिलाकर हमको नहीं पता है कि हमने कितनी मात्रा में उनको मिलाया है, तो कुछ भी बन गया, एक कुछ भी डेफिनेट प्रपोर्शन नहीं रहा, एक समान मात्रा नहीं रही, और इसकी वजह से हमारे पास एक मिश्रण बनकर तैयार हुआ है। उस मिश्रण को हम इंग्लिश में मिक्सचर कहते हैं। हमारे पास एक मिक्सचर तैयार हुआ है, एक मिश्रण तैयार हुआ है, क्योंकि जितना भी हमने पदार्थ इसमें मिलाया है वो अपने आप, अ, किसी भी एक समान मात्रा में हमने उसको नहीं मिलाया है, हमने किसी भी मात्रा में उसको ले लिया है, एक कम, एक ज्यादा, एक बहुत ज्यादा, ठीक है। तो इस वजह से ये हमने एक मिश्रण को बना लिया है। तो अब हमें समझ में आ गया है कि इम्प्योर, अशुद्ध पदार्थों से क्या बनता है, मिश्रण बनता है। अब ये जो मिश्रण होते हैं वो होते हैं दो प्रकार के, ठीक है। तो आप सब लिख लीजिए। पहला मिश्रण बनता है होमोजीनियस मिक्सचर, जिसको हम बोलते हैं सजातीय मिश्रण। और जो दूसरा हमारा मिश्रण होता है वो होता है विजातीय मिश्रण, मतलब हेट्रोजीनियस मिक्सचर। तो ये दो प्रकार के हमने मिश्रण समझ लिए हैं, एक है सजातीय मिश्रण और दूसरा है हमारा विजातीय मिश्रण। ठीक है, तो अब हमने ये इसके कुछ आप मान सकते हो कि हमने इसको फर्दर क्लासिफाई किया है, आगे और भागों में उसको हमने तोड़ा है और अब हम समझने वाले हैं इन सबको एक एक करके हम जानेंगे इस मिश्रण के बारे में और इन सब के बारे में कि ये आपस में क्यों अलग है, क्या नई चीजें ये हमें और दिखाता है। तो चलिए सबसे पहले हम मिश्रण के बारे में समझ लेते हैं कि मिश्रण क्या होता है। मिश्रण जो होता है वो भी दो या दो से ज्यादा पदार्थों को मिलाकर बनता है। ठीक है, अब ये इसमें हमारे आपस में कंबाइन एक दूसरे से, अ, नहीं होते हैं, प्रॉपर केमिकली आपस में मिक्स नहीं होते हैं बिल्कुल भी, और इन सबको अलग भी किया जा सकता है, इन सबको हम अलग भी कर सकते हैं। ये तय क्या करता है कि हमने कौन से तरीके का मिश्रण बनाया है। अभी हमने दो तरीके के मिश्रण समझे थे, एक समझा था हमने सजातीय और दूसरा समझा था हमने विजातीय। तो चलो अब हम समझते हैं, सबसे पहले अपने पहले मिश्रण की तरफ हम चलते हैं और हम समझते हैं हमारा सजातीय मिश्रण। सो सजातीय हमारा नाम ही बता रहा है कि सब कुछ एक समान है। ठीक है, मतलब इसके अंदर ये मिश्रण है, मतलब इसके अंदर भी दो या दो से ज्यादा चीजें ही लगेंगी इसको बनाने के लिए। ठीक है, अब इन सब में जब दो या दो से ज्यादा चीजें लगेंगी और ये सजातीय है, मतलब इसमें सारी चीजें जितनी भी चीजें लगी हैं वो लगी हैं एक समान, मतलब हमें पता है कि ये आपस में कैसे मिली है, ये एक समान रहेंगी पूरे मिश्रण में। तो आप लिख लीजिए यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन। सो पूरे मिश्रण में हमारे ये एक समान रहेंगी। तो चलो कुछ एग्जाम्पल्स के हम समझ लेते हैं के साथ और फिर आगे उनकी प्रॉपर्टीज भी जानेंगे। अगर हमने नमक लिया और पानी लिया, हमने नमक और पानी का बनाया है घोल, तो आप सबको पता होगा जैसे हमने एक ग्लास लिया और उस ग्लास के अंदर मैंने अगर पानी को डाला और थोड़ा सा नमक ले लिया, थोड़ा सा नमक लिया तो अभी तो हमें वो दिखाई दे रहा है, बट वो थोड़ी देर बाद हमें एक उस ग्लास में सिर्फ और सिर्फ पानी ही नजर आएगा।
क्यों पानी नजर आएगा? क्योंकि वो घोल बन गया है और जो नमक है वो पूरा का पूरा घुल गया है उस पानी में। तो वो घुलने को हमारे पास आ गया है शब्द, वो है सॉल्यूशन। तो जो होमोजीनियस मिक्सचर होते हैं, जो हमारे सजातीय मिश्रण होते हैं, वो बनाते हैं हमारे घोल। तो ये हमारी है कुछ प्रॉपर्टी। और अब आप देख लीजिए कि पहले तो हमें अलग से दिखाई दे रहा था नमक, बट एक मिनट बाद या दो मिनट बाद हमने देखा कि हमें वो अलग से नहीं नजर आ रहा। तो अब हम ये हम प्रॉपर्टीज पढ़ने वाले हैं कुछ इन सजातीय मिक्सचर के बारे में। हम एग्जाम्पल पढ़ रहे थे सजातीय मिक्सचर का, मिश्रण का, जो है हमारा सॉल्ट और वाटर का, नमक और पानी का। ठीक है, तो अब इसमें क्या हुआ था कि हमें अलग से जो नमक था वो दिखाई नहीं दे रहा था, मतलब हम इनको अलग से नहीं देख सकते। It can never be differentiated. हमें अलग से कोई भी बाउंड्री नहीं नजर आएगी, कोई भी हमें रेखा नहीं नजर आएगी, हमें नहीं पता चलेगा कि नमक कहाँ गया हमारा, क्योंकि वो उसके अंदर घुल गया है। और अगर हम कोई रोशनी उससे आर पार कराएंगे तो वो रोशनी भी हमें नजर नहीं आएगी। तो ये सब हम कुछ प्रॉपर्टीज पढ़ रहे हैं इन सजातीय मिश्रण की। हमें वो अपनी खुली आंखों से भी नजर नहीं आएंगे इन सबके कण कण, और हमें ये लाइट भी, रोशनी भी नजर इसमें से नहीं आएगी। वो क्यों नहीं आएगी? मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन हमारा, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हमारा इसका आंसर है, वो इसलिए है क्योंकि इसके जो कण हैं वो बहुत ज्यादा छोटे हैं। ये सब आप लिख लीजिए। जो कण हैं वो बहुत छोटे हैं, वन नैनोमीटर के बराबर है या उससे भी छोटे हैं इसके कण। इस वजह से वो आसानी से घुल जाते हैं और हमें नजर नहीं आते हैं, और ये हमें टिंडल इफेक्ट भी नहीं दिखाते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है प्रॉपर्टीज ऑफ होमोजीनियस मिक्सचर। और अभी हम थोड़ा सा पढ़ रहे हैं सॉल्ट और वाटर को, नमक और पानी के घोल को हमने बनाया है। तो और ना ही हम इनको अलग कर सकते हैं, ना ही हम इनको सेपरेट कर सकते हैं।
फिल्ट्रेशन मेथड से, क्योंकि इनके जो कण हैं वो बहुत छोटे हैं और वो फिल्ट्रेशन मेथड से अलग नहीं हो सकते हैं। तो ये हो गया हमारा कुछ एग्जाम्पल के साथ हमने पढ़ लिया है होमोजीनियस मिक्सचर। और होमोजीनियस मिक्सचर पढ़ने के लिए हमने एक एग्जाम्पल लिया था, उस एग्जाम्पल से हमने बनाया था एक घोल। तो अब हम थोड़ा सा घोल के बारे में भी जानते हैं। ज्यादातर जो हमारे सजातीय मिश्रण और जो हमारा घोल बनाया है उनकी जो प्रॉपर्टीज हैं वो बराबर हैं, वो बिल्कुल सेम है। तो अब हम घोल के बारे में जानते हैं। घोल बिल्कुल एक, एक समान हमारा मिश्रण है, क्योंकि घोल बनाने के लिए भी हमें दो चीजों की जरूरत थी। जैसे नमक का पानी हमने बनाया था तो हमें दो चीजों की जरूरत थी, मतलब वो तो हमने मिश्रण बना दिया। वो कैसा मिश्रण है? वो हमारा एक समान मिश्रण है जिसमें हमें दो या दो से ज्यादा पदार्थ की जरूरत होती है। ठीक है, तो ये तो हमने एक तरीके का घोल बनाया। अब हम इसको और तरीकों के भी घोल बना सकते हैं। ये जैसे हमने सॉल्ट लिया था, नमक लिया था, वो सॉलिड था, लिक्विड हमने, अ, जो वाटर लिया था वो लिक्विड था। इसी तरीके से अगर हम कोई और हम मैटर लेते हैं, अगर हम कोई और पदार्थ लेते हैं तब कैसा बनेगा वो भी हम जान लेते हैं। जैसे अगर दोनों पदार्थ हमारे लिक्विड रहेंगे तो हमारा क्या एग्जाम्पल क्या बन सकता है, पानी और इंक का एग्जाम्पल। अगर हमारा एक दोनों पदार्थ सॉलिड रहेंगे तो हमारा बन सकता है एलॉयज। एलॉयज जो हैं वो हमारे एलॉयज जो हम बनाते हैं वो दोनों एलिमेंट्स को मिलाकर बनाते हैं। वो इसलिए बनाते हैं कि दोनों एलिमेंट्स की जो दोनों तत्वों की जो हमारी खूबियां हैं वो उसके अंदर आ जाएंगी और हम उसको और अच्छे तरीके से फिर उसको और जगह भी उसको यूज कर सकते हैं। तो जितनी ज्यादा एलिमेंट्स हम मिलाएंगे उतनी ज्यादा हम उसके अंदर खूबियां आती जाएंगी। अब हम चलते हैं गैस और गैस, अगर दोनों ही हमारे गैस है तो इससे अच्छा एग्जाम्पल और कुछ नहीं हो सकता। हवा, हवा के अंदर बहुत तरीके की अलग-अलग गैसेस हैं तो वहां से भी हमारा एक मिश्रण तैयार हो गया है। सॉलिड और लिक्विड तो हम पढ़ ही चुके हैं। अब हम पढ़ते हैं सॉलिड और गैस। तो जैसे हाइड्रोजन को हम ले सकते हैं जो एक गैस है, और कोई भी अगर हम मेटल के साथ उसको मिलाएं तो ठीक है। और आखिरी हमारा लेते हैं हम लिक्विड को अगर हम गैस में मिलाएं तो हमारा एग्जाम्पल बन जाता है सोडा वाटर। जैसे ही हम सोडा की बॉटल को खोलते हैं तो फिस की आवाज आती है, वो आवाज हमें बताती है कि इसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड गैस को मिलाया गया है पानी के साथ, मतलब गैस मिली है पानी के साथ। यहाँ से हमारा एक, एक समान मिश्रण बनकर तैयार हो गया है। ठीक है, हमने कुछ एलॉयज की बात करी है तो मैं आपको कुछ एग्जाम्पल भी दे देती हूँ। जैसे हमने ब्रॉन्ज, आपने ब्रॉन्ज सुना होगा। ब्रॉन्ज जो बनता है वो कॉपर और टिन से मिलकर बनता है, कॉपर और टिन एलिमेंट से मिलकर बनता है। जो ब्रास बनता है, ऐसे ही सिल्वर भी हमारा एक एलॉय ही है, ब्रास बनता है हमारा कॉपर और जिंक से मिलकर। तो इस तरीके से हमारे बहुत तरीके के एलॉय होते हैं जो हम इनको आम मर्रा में यूज करते हैं, सो that कि हमारा जो सामान बनकर मिलकर तैयार हो उसके अंदर बहुत सारी खूबियां हों और उनको बहुत जगहों पर यूज भी कर पाए। ठीक है, तो मतलब यहाँ से तो हमें समझ में आ गया कि जो हमारा घोल बना है वो बना है दो चीजों से, दो तो चीजें चाहिए ही चाहिए। ठीक है, अब हम इन दो चीजों के बारे में और भी जानते हैं। हमारा जो घोल बनकर तैयार हुआ है, जैसे फिर से हम अपने उसी एग्जाम्पल को लेकर पढ़ते हैं, सॉल्ट और नमक और पानी। ठीक है, तो इसको हम कहते हैं जो सॉल्यूशन हमने बनाना होता है वो दो चीजों से मिलकर बनता है। पहला होता है सॉल्यूट और दूसरा होता है सॉल्वेंट। जो हमारा सॉल्यूट होता है वो ज्यादातर केसेस में हमारा होता है कम क्वांटिटी में, कम क्वांटिटी में हम उसको लेते हैं, और जो सॉल्वेंट होता है वो हमारा ज्यादातर लार्ज क्वांटिटी में यूज होता है। ज्यादातर जो हमें बनाते हैं, जैसे पानी हमने लिया, नमक और पानी का जो हमने घोल बनाया उसमें पानी हमने ज्यादा लिया तो इसलिए वो सॉल्वेंट है, उसमें सॉल्यूट हमने कम लिया तो इसमें हमारा वो सॉल्यूट आ गया है। ठीक है, तो ये दो चीजों से मिलकर बनता है। अब समझते हैं ये सॉल्यूट और सॉल्वेंट होते क्या हैं। जो सॉल्यूट होते हैं वो ऐसे प्रकार का पदार्थ होता है जो घुलता है हमारे सॉल्वेंट के अंदर, जो घुल जाता है, जो मिक्स हो जाता है, जो मिश्रण बना लेता है। और सॉल्वेंट ऐसा पदार्थ होता है जिसके अंदर वो सारी क्षमता है कि वो सॉल्यूट को अपने अंदर घोल सके। तो जैसे नमक और पानी में सॉल्यूट हमारा नमक हो गया और सॉल्वेंट हमारा पानी हो गया। तो इसमें बहुत सारे और भी एग्जाम्पल होते हैं, जैसे सैंड, जैसे हमारा शुगर और पानी, चीनी और पानी का भी जो हमारा घोल है। ठीक है, ये हमने कुछ सॉल्यूट और सॉल्वेंट, हमारे सॉल्यूशन कैसे बनता है उन सब के बारे में ये हमने जाना है। अब एग्जाम्पल को आगे लेकर चलते हैं और हम कुछ इसकी प्रॉपर्टीज के बारे में पढ़ते हैं। तो सब हेडिंग लिख लीजिए, प्रॉपर्टीज ऑफ सॉल्यूशंस। तो सबसे पहले तो हमें ये समझ में ही आ गया है कि ये हमारे सजातीय मिश्रण है जिसको दो या दो से ज्यादा पदार्थ की जरूरत होती है बनने के लिए। इनको हम, इनके छोटे-छोटे कणों को हम अपनी आंखों से, सीधी आंखों से नहीं देख सकते, नंगी आंखों से नहीं देख सकते, थ्रू our naked eyes. क्योंकि क्यों नहीं देख सकते? क्योंकि वो बहुत ज्यादा छोटे होते हैं इनके कण। तो ये तो बहुत अलग-अलग तरीके से क्वेश्चन आ सकते हैं, लेकिन हमारा जो आंसर रहेगा, जो जवाब रहेगा वो ऐसा ही रहेगा। The size of particles of solution बहुत ज्यादा छोटे हैं, वन नैनोमीटर जितने, ठीक है, जो हमें नंगी आंखों से नहीं दिखाई देगा। फिर हमने पढ़ा कि जो पाथ ऑफ लाइट है वो भी विजिबल नहीं होगी, ये हमने पढ़ा। ये सारे हम चीजों को अब प्रॉपर्टीज वे में पढ़ रहे हैं। और जैसे कि हमने समझा कि हम इनके पार्टिकल्स, इनके जो कण हैं वो बहुत ज्यादा छोटे हैं, इस वजह से हम इनको फिल्ट्रेशन से भी अलग-अलग नहीं कर सकते। अलग कर सकते हैं, बिल्कुल अलग कर सकते हैं, भाप बनाकर और भाप का दोबारा से लिक्विड बनाकर कंडेंसेशन करके अलग कर सकते हैं, बट फिल्ट्रेशन से हम इनको अलग नहीं कर सकते क्योंकि उनके जो कण हैं वो बहुत ज़्यादा ही छोटे होते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे ज़रूरी हमारा जो लाइन है वो ये है कि ये जो सॉल्यूशन है ये हमारे सजातीय मिश्रण होते हैं। ये हो गई है कुछ प्रॉपर्टीज। अब हम आगे चलते हैं और कुछ समझते हैं इनके टाइप्स। तो अब हम अलग-अलग प्रकार के सॉल्यूशंस बनाएंगे। हमें इतना तो समझ में आ ही गया है कि अगर हम सॉल्यूशन बना रहे हैं तो सॉल्यूशन बनाने के लिए दो चीजें चाहिए, पहली हमें सॉल्यूट, दूसरा हमें सॉल्वेंट। तो बस हमारे इन्हीं की वजह से अलग-अलग प्रकार के हमारे घोल तैयार हो जाएंगे कि अगर हमने कभी कम सॉल्यूट लिया, कभी ज्यादा सॉल्यूट ले लिया, कभी कम सॉल्वेंट लिया, कभी ज्यादा सॉल्वेंट ले लिया, तो अगर ये ही हम अलग-अलग करते रहेंगे तो इसकी वजह से हमारे अलग-अलग तरीके से घोल भी तैयार हो जाएंगे। तो चलो सबसे पहले हम अपना घोल बनाते हैं जिसको हम बोलते हैं डाइल्यूट सॉल्यूशन। डाइल्यूट जो होता है उसमें हमारा जो पानी होता है या जो सॉल्वेंट होता है वो बहुत ही ज्यादा होता है और सॉल्यूट के कंपैरिजन में, मतलब जो सॉल्यूट है वो कम है, ये एरो नीचे जा रहा है मतलब ये कम है, और जो सॉल्वेंट है वो हमारा ज्यादा है। जैसे कभी हमने कोई सब्जी बनाई, उसमें नमक हमारा बहुत कम है, पानी पानी ज्यादा है, या दाल बहुत ज्यादा है और पानी बहुत कम है हमारा, या पानी बहुत ज्यादा है और दाल बहुत कम है, तो वो हमारा बन गया डाइल्यूट सॉल्यूशन। इसका हम और एग्जाम्पल पढ़ लेते हैं। अगर हमने एक ग्राम नमक लिया जिसको हमने घोल घोल बनाया 500 ml पानी में। तो देखो नमक की जो उसमें पदार्थ है वो उसमें बहुत कम है, बहुत कम तरीके से हमें पता चलेगा। तो ये बन गया हमारा डाइल्यूट सॉल्यूशन। इसी का अब हम दूसरा बनाते हैं। अब हम इसमें हमने 500 ml पानी लिया था, इस 500 ml पानी में हमने 1 ग्राम सॉल्ट को डाला, 1 ग्राम नमक को डाला। अगर हम उसी उतने ही पानी में और नमक डालते जाएंगे तो वो और नमक घुलता जाएगा, पर एक ऐसा हमारे पास स्टेज आएगा जब और नमक उसमें नहीं घुल पाएगा। जब उसमें नमक नहीं घुल पाएगा तो मतलब हमारे पास एक घोल तैयार हो गया है जिसको हम बोलते हैं सैचुरेटेड सॉल्यूशन। और उस सैचुरेटेड सॉल्यूशन में और हम सॉल्यूट को नहीं डाल सकते, क्योंकि अगर डालेंगे तो वो घुल नहीं पाएगा, और अगर घुल नहीं पाएगा तो एक समान सॉल्यूशन, एक समान घोल नहीं रहेगा, और जिसकी वजह से वो हमें जो कण हैं उस सॉल्यूट के वो हमें अलग से दिखाई देने लग जाएंगे, तो वो घोल नहीं रहेगा। तो सैचुरेटेड सॉल्यूशन वहां तक सीमित है जब तक उसमें और सॉल्यूट घुल रहा है, और सॉल्यूट एक ऐसी स्टेज आएगी जब और सॉल्यूट नहीं घुलेगा, तो वो बन गया हमारा सैचुरेटेड। और अगर उस 500 ml में हमने अगर 2 ग्राम ही सॉल्ट डाला है, नमक डाला है, मतलब, और वो पूरा घुल गया, लेकिन और सॉल्ट भी हम डाल सकते हैं, तो वो वाले स्टेज को हम बोलेंगे अनसैचुरेटेड, मतलब उसका सैचुरेशन पॉइंट नहीं आया, उसके अंदर और अभी भी क्षमता है और नमक को घोलने के लिए, तो more solute can be added, और घोल बना सकते हैं जिसमें और नमक हम डाल सकते हैं। तो ये हो गया सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड। हमने जो डाइल्यूट पढ़ा था, अगर हम इसका उल्टा ही पढ़ें और उसका उल्टे को हम बोलते हैं कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन। डाइल्यूट में हमने क्या ज्यादा डाला था? डाइल्यूट में हमने ज्यादा डाला था पानी, मतलब सॉल्वेंट। अगर हम कॉन्सेंट्रेटेड में नमक ही बहुत ज्यादा डाल दें और हमसे पिया ही नहीं जाएगा वो घोल, तो वो हो गया हमारा कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन, और उसमें सॉल्यूट ज्यादा है और सॉल्वेंट कम है, सॉल्वेंट की मात्रा कम है, तो ये बन गया हमारा कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन। तो ये कुछ हो गई है हमारी चार तरीके की। अब हम पांचवा तरीका प्रकार जानते हैं घोल बनाने का। पांचवा और आखिरी तरीका होता है एक्वस सॉल्यूशन। एक्वस का नाम ही हमें बता रहा है जिसमें हमारा जो सॉल्वेंट यूज किया गया है वो हमारा पानी है।
अगर वो सॉल्वेंट हमारा पानी नहीं किया गया है तो वो बन गया हमारा छठा प्रकार, वो बन गया हमारा नॉन एक्वस सॉल्यूशन, मतलब जिसमें हमने पानी की जगह कोई और सॉल्वेंट ले लिया, जैसे अल्कोहल, एसीटोन, तो ये बन गया हमारा नॉन एक्वस सॉल्यूशन, ठीक है, जिसमें हमने पानी की जगह कोई और सॉल्वेंट ले लिया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा अलग-अलग प्रकार के सॉल्यूशन। अब अगर हमें कभी-कभार पेपर में फाइंड करना है कि कॉन्सेंट्रेशन बतानी है कि कितना उसमें हमने सॉल्यूट डाला है, कितना और सॉल्यूट डाल सकते हैं, तो हमें कॉन्सेंट्रेशन फाइंड करनी पड़ेगी। और अगर कॉन्सेंट्रेशन ढूंढनी है किसी भी हमें मिक्सचर की, किसी भी मिश्रण की, तो हमें पहचानना होगा उसके फॉर्मूला से। तो कुछ हम फॉर्मूला जानते हैं। एक फॉर्मूला होता है मास बाय मास परसेंटेज, मतलब दोनों का हम मास ले रहे हैं, मतलब सॉल्यूशन का भी और हमारे सॉल्यूट का भी। तो इसका फॉर्मूला होता है मास ऑफ सॉल्यूट। न्यूमरेटर में हम हमेशा जब भी कॉन्सेंट्रेशन की बात आती है तो हम क्या कर रहे हैं, हम सॉल्यूट के पास जा रहे हैं, सॉल्यूट को ही हम मेजर करते हैं, divided by mass of solution. तो अगर आपको पेपर में सॉल्यूशन की वैल्यू, घोल की वैल्यू नहीं दी गई है, तो आप उसको खुद भी बन-, निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे? अगर आपको सॉल्वेंट गिवन है, मतलब अगर आपको गिवन है कि 2 ग्राम नमक हमने लिया और हमने 90 ग्राम पानी लिया, तो इसका आप 2 ग्राम और 90 ग्राम को मिला के आप सॉल्यूशन भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ से आपको सॉल्यूशन की मात्रा पता चल जाएगी और आप इसको परसेंटेज निकाल रहे हो तो आप इसको मल्टीप्लाई भी करोगे 100 से, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा मास बाय मास परसेंटेज। अब हम दूसरा फॉर्मूला की तरफ चलते हैं। दूसरा फॉर्मूला हमारा जाएगा वॉल्यूम बाय वॉल्यूम, मतलब दोनों हमारे लिक्विड की बात अगर हो रही है, हमारा सॉल्यूट भी लिक्विड है, तो मतलब ये आ जाएगा हमारा वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट। डिवाइड हम किससे करेंगे? डिवाइड हम करेंगे वॉल्यूम से ही, क्योंकि वॉल्यूम है हमारे क्वेश्चन में भी, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, और ये हमारा परसेंटेज है, तो मतलब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे 100 से भी, ठीक है। तो ये हो गया हमारा दूसरा फॉर्मूला। अब हम चलते हैं हमारे तीसरे फॉर्मूले की तरफ। तीसरा फॉर्मूला हमारा बोलता है मास बाय वॉल्यूम परसेंटेज, मतलब बाय मतलब डिवाइड कर रहे हैं हम, तो मतलब हमारा न्यूमरेटर में मास ऑफ सॉल्यूट रहेगा, मतलब हम एक बात कर रहे हैं सॉलिड की और दूसरे बात कर रहे हैं लिक्विड की, और हमारा divided by volume of solution जिसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से। ठीक है, तो ये हो गया है हमारा तीसरा। और चौथा हमारा मोलैरिटी भी हम फाइंड आउट कर सकते हैं। मोलैरिटी जो हमारी थोड़ी सी आप बड़ी ग्रेड में पढ़ोगे, मोलैरिटी का हम एक फॉर्मूला की जगह हम अगर मास ऑफ सॉल्यूट या अपने मोल्स निकालने हैं तो हम उसका भी फॉर्मूला जान लेते हैं। वो हमारा थोड़ा बड़ी क्लास में पढ़ोगे, बट फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। मोल्स ऑफ सॉल्यूट, अगर आपने नंबर ऑफ मोल निकालने हैं तो मोल्स ऑफ सॉल्यूट बहुत आसान होता है। आपने बस देखना है कि आपको कितना वेट गिवन है, कितना मास गिवन है, 1 ग्राम 2 ग्राम सॉल्यूट का, और बस सॉल्यूट मतलब अगर आपने सोडियम क्लोराइड लिया है तो सोडियम क्लोराइड का आप मोलर मास निकाल लीजिए, मतलब उन दोनों के एटॉमिक मास को आप ऐड कर दीजिए, सोडियम का भी और क्लोरीन का भी, तो आपके पास मोलर मास आ जाएगा। मोलर मास आ गया तो आपके पास मोल्स भी, गिवन मोल्स भी आ जाएंगे। तो ये कुछ फॉर्मूला है हमारे कॉन्सेंट्रेशन निकालने के कि कितना सॉल्यूट चाहिए कितना नहीं चाहिए। तो ये सब आ गया सारा के सारा हमारे पास होमोजीनियस मिक्सचर में, जिसमें हमने एलिमेंट्स की बात करी, जिसमें हमने कंपाउंड्स बनाए, जिसमें हमने, अ, अलग-अलग भिन्न-भिन्न प्रकार के हमने मिश्रण भी बनाए, हमने सजातीय मिश्रण भी पढ़ा और सजातीय मिश्रण से हमने घोल पढ़ लिया जिन जिनमें सारे एक समान पदार्थ होते हैं। अगर हमें अब एक समान पदार्थ नहीं चाहिए, मतलब हम कौन सा मिश्रण अब हम बात करने वाले हैं, अब हम अपने दूसरे मिश्रण के बारे में बात करने वाले हैं जो है हमारा विजातीय मिश्रण। तो विजातीय नाम ही बता रहा है कि ये बिल्कुल भी एक समान नहीं है। ये एक समान अगर नहीं है तो इसके एग्जाम्पल्स भी हम अलग-अलग तरीके से पढ़ेंगे। तो वो सब पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा विजातीय मिश्रण के बारे में जानते हैं कि इसकी जो एक समान कॉम्पोजिशन है उसकी कमी है, इसके अंदर लैक ऑफ यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन, एक समान पदार्थ की बनने की जो कमी इसके अंदर बहुत ज्यादा कमी है। जैसे हमने कोई भी एग्जाम्पल ले लिया, एग्जाम्पल से हम पढ़ेंगे, जैसे मिट्टी ली और मिट्टी हमने पानी में डाली तो आप देखो कि उसका घोल नहीं बनेगा, मिट्टी हमें अलग से दिखाई देगी बिल्कुल। तो इसका मतलब है कि हमें प्रॉपर बाउंड्री भी दिख रही है कि कहाँ हमारी मिट्टी मौजूद है, कहाँ हमारा पानी मौजूद है, और अगर बाउंड्री दिखाई दे रही है तो उसको हम अलग भी कर सकते हैं।
फिल्ट्रेशन मेथड से। मतलब हमारे दोनों इसमें सॉल्यूट और सॉल्वेंट की अगर हम बात करें सॉल्यूशन के केस में, तो घोल के केस में इसमें हमें दोनों अपनी चीजें दिखाई दे रही हैं, ठीक है। और ये इसलिए दिखाई दे रही हैं, सबसे बड़ा ही रीजन ये है कि इसके जो पार्टिकल्स हैं वो बहुत बड़े हैं घोल के पार्टिकल से। साइज जो है इन कण का वो ज्यादा है, सजातीय मिश्रण से ज्यादा है। वो वन नैनोमीटर से शुरू होता है और वन माइक्रोमीटर तक जाता है। तो ये डिफरेंस सबसे ज्यादा है इन दोनों में, हमारे सजातीय और विजातीय मिश्रण में, ठीक है। तो ये हमारे कुछ-कुछ हमारे मिक्सचर्स हैं। ये अब हम पढ़ने वाले हैं और एग्जाम्पल लेके, जैसे हमने सॉल्यूशन का एग्जाम्पल लिया वैसे ही अब हम लेने वाले हैं हमारे विजातीय मिश्रण में। विजातीय मिश्रण का जो हमारा एग्जाम्पल हम लेने वाले हैं वो हम लेने वाले हैं सस्पेंशन। हम समझेंगे कि नीलांबन क्या होता है। अब हम नीलांबन पढ़ेंगे। जो नीलांबन होता है ये हमारे जो मिश्रण है, हमारे विजातीय मिश-, मिश्रण ही होते हैं। ये विजातीय मिश्रण है मतलब कि ये हमें अलग से दिखाई देंगे, इनके जो साइज है पार्टिकल्स का, वो कण का वो बड़ा होगा, इस वजह से हमें अलग से ये दिखाई देंगे। और जैसे हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे हमने पहले एग्जाम्पल लिया था मिट्टी और पानी का, तो जैसे ही हम पानी एक ग्लास है जिसके अंदर हम मिट्टी जब हम डाल देते हैं तो वो नीचे बैठ जाती है, है ना। तो मतलब कि ये सेटल डाउन हो जाती है, ये घोल नहीं बनाती है। और एक बार ये नीचे बैठ गई तो हम इसको अलग से अलग भी कर सकते हैं यूजिंग फिल्ट्रेशन। हम फिल्ट्रेशन से भी इसको आसानी से अलग कर सकते हैं। तो मुझे लगता है ये सब कुछ समझ में आ गया सबको, ठीक है। सो अब हम आगे चलते हैं और भी कुछ पढ़ते हैं चीजों के बारे में। अ, जैसे हमें समझ में आया है कि इन सब के बारे में कि हमने पढ़ा है, जैसे कि सस्पेंशन, सस्पेंशन में हमने पढ़ा है कि ये हमारे हेट्रोजीनियस मिक्सचर होते हैं, मतलब विजातीय मिश्रण होते हैं। विजातीय मिश्रण में हमने पढ़ लिया है इनके बारे में, जो हमारे ये, अ, जिनके पार्टिकल्स जो हैं वो बहुत ज्यादा होते हैं, वो नीचे बैठ जाते हैं, और अगर ये नीचे बैठ गए तो फिर क्या होगा, तो फिर हम इनको अलग कर सकते हैं आसानी से। तो मुझे लगता है ये सबको समझ में आ गया है, ठीक है। तो अब हम आगे चलते हैं और इनके बारे में अब हम समझते हैं कि ये जो सस्पेंशन है ये टिंडल इफेक्ट भी दिखा सकती है। इनके अंदर ये मौजूद होता है कि ये फि-, हमारे जो है टिंडल इफेक्ट भी दिखा, दिखा सकते हैं।
ठीक है, तो अब हम समझते हैं तीसरा जो हमारा हम जो मिक्स मिश्रण बना रहा है वो बना रहा है कोलॉइड्स का। जो कोलॉइड्स हैं ये भी हमारा सजातीय मिश्रण का ही भाग है, पर हमने इनको सॉल्यूशंस की तरह क्यों नहीं पढ़ा? वो इसलिए नहीं पढ़ा क्योंकि इस मिश्रण के जो पदार्थ हैं, जो इस मिश्रण के जो हमारे कण हैं वो बड़े हैं, इस वजह से हमारे घोल के कण से कहीं ज्यादा बड़े हैं, मतलब ये एक नैनोमीटर से भी ज्यादा बड़े हैं। इस वजह से कोलॉइड्स और घोल में बहुत ज्यादा डिफरेंस आता है, अलग-अलग हैं। ठीक है, तो इस वजह से अगर ये घोल नहीं है तो ये हमारे बन गए हैं हेट्रोजीनियस, मतलब विजातीय मिश्रण। पर कुछ कुछ समानता भी है, वो भी हम पढ़ेंगे। तो अभी हम पहले इनके बारे में थोड़ा सा और जान ले, लेते हैं कि इसमें से बीम ऑफ लाइट जो है वो भी पास करेगी और जिसकी वजह से ये हमें दिखाएगा टिंडल इफेक्ट। मतलब जो कण हैं हमारे कोलॉइड्स के और सस्पेंशन के जो नीलांबन के जो कण हैं, ये नीलांबन के सबसे बड़े कण हैं, फिर उससे छोटे कोलॉइड्स के हैं और उससे भी छोटे हमारे घोल के कण हैं। तो इसका मतलब है कि होमोजीनियस मिक्सचर, ये भी हेट्रोजीनियस और ये भी हमारे हेट्रोजीनियस मिक्सचर हैं। सिर्फ और सिर्फ हमारा जो डिफरेंस जा रहा है वो इनके कण के साइज के ऊपर ही जा रहा है, जिसकी वजह से हमने अलग-अलग प्रॉपर्टीज बनकर तैयार की गई हैं। इनको भी हम अलग कर सकते हैं, बस, अ, सिर्फ हम फिल्ट्रेशन से नहीं कर पाते हैं कोलॉइड्स को भी अलग, बट हम सेंट्रीफ्यूगेशन से आसानी से इनको हम अलग कर सकते हैं। ठीक है, तो अब हम समझते हैं थोड़ा सा और कोलॉइड्स के बारे में। तो कोलॉइड्स को भी हम अपनी नेकेड आई से नहीं देख सकते हैं क्योंकि थोड़े से छोटे होते हैं, इतने भी बड़े नहीं होते हैं सस्पेंशन की तरह कि बिल्कुल ही हम नेकेड आई से इनको देख सकते हैं। तो हम इनको नेकेड आई से नहीं देख सकते हैं इनके कणों को। अब हम कुछ और बात करते हैं कोलॉइड्स की। जैसे हमने सॉल्यूशंस बनाए थे दो चीज़ों से लिए, इस वजह से हमारे कोलॉइड्स भी दो चीज़ों से मिलकर बनते हैं। एक होता है हमारा डिस्पर्सिंग फेज और दूसरा होता है हमारा डिस्पर्सिंग मीडियम।
डिस्पर्स्ड फेज, ये हमारा सॉल्यूट जैसा होता है और जो मीडियम होता है डिस्पर्सिंग मीडियम वो हमारा होता है सॉल्वेंट जैसा। तो थोड़ा सा थोड़ा आपको समझ में आएगा कि हम किसको किसके अंदर मिश्रण कर रहे हैं और क्या बना रहे हैं। तो ऐसे ही जैसे हमारा अगर ये सॉलिड है, ये लिक्विड है, तो कैसा मिश्रण बनकर आएगा वो हम पढ़ेंगे। तो अगर हमारा जो मीडियम है वो गैस हुआ और हमारा फेज हुआ जो लिक्विड हुआ तो हमारा बनेगा एरोसॉल। फिर अगर हमारा फिर से मीडियम गैस हुआ और जो हमारा जो सब्सटेंस है जो हमारा वो अगर हमारा वो वो भी लिक्विड हुआ तो वो भी हमारा एरोसॉल ही बनेगा। उसके अलग-अलग एग्जाम्पल भी होते हैं, विप्ड क्रीम भी होता है, ठीक है। और अगर ये हमारा लिक्विड हुआ और ये भी लिक्विड हुआ तो बनेगा हमारा इमल्शन, जैसे हमारे पेंट्स में भी मौजूद होता है। वैसे ही अगर ये दोनों सॉलिड हैं तो हमारे बन जाएंगे जैसे ग्लास, ठीक है, तो वो हमारा एक कोलॉइड बनकर तैयार हो गया है। और भी तरीके के होते हैं, जैसे अगर हमारा मीडियम है लिक्विड और हमारा फेज है सॉलिड तो हमारा बन गया है सोल, ठीक है। फिर अगर हमारा मीडियम है सॉलिड और हमारा फेस है गैस, तो मतलब हमने सॉलिड के अंदर गैस मिलाया है तो वो बन गया हमारा सॉलिड फोम। फोम देखिए झाग बनकर आती है ना, वो बन जाती है। इसी तरीके से हमारे और भी होते हैं, हमने गैस और लिक्विड का शायद नहीं पढ़ा, तो गैस अगर हमारे पास है ये, ठीक है, और लिक्विड है तो ये हमारा बन गया है फोम। पहले हमारा सॉलिड बना था, अब हमारा फोम बन गया है, ठीक है। तो इसी प्रकार से हमारे बहुत सारे अलग-अलग तरीके से भी हमारे कोलॉइड्स बनकर तैयार होते हैं। तो आज की क्लास में हमने मैटर के बारे में जाना है और मैटर के बारे में जाना कि वो कितने शुद्ध हैं और किस प्रकार से शुद्ध हैं और किस तरह प्रकार से वो अशुद्ध हैं। शुद्ध जो हमने पढ़े हैं एलिमेंट्स और कंपाउंड्स के बारे में पढ़ा है, जो हमारे तत्व और जो यौगिक होते हैं वो एक समान एक एटम से मिलकर बनते हैं और जो यौगिक हैं वो बहुत सारे एलिमेंट से मिलकर बनते हैं। फिर अगर वो बहुत सारे मिलकर बनते हैं तो मतलब हमारे वो मिश्रण बन गए हैं, और अगर मिश्रण बन गए हैं तो दो प्रकार के हमने मिश्रण पढ़े हैं। एक पढ़ा है हमने होमोजीनियस मतलब सजातीय, और दूसरा पढ़ा है हमने हेट्रोजीनियस मतलब विजातीय। तो जो हेट्रोजीनियस पढ़ा है उसमें भी हमने सस्पेंशन और कोलॉइड्स पढ़े हैं, जिसमें हमने पढ़ा है कि जो हमारे पार्टिकल साइज है, जो कण के साइज है वो ज़्यादा है एज कंपेयर टू हमारे जो घोल हमने बनाए हैं जो हमारे होमोजीनियस हैं। फिर हमने सॉल्यूशन के भी अलग-अलग प्रकार पढ़े हैं, जैसे concentrated, diluted, saturated, unsaturated, aqueous, non aqueous. तो हमने ये सारी चीज़ें पढ़ी हैं। ये सारी प्रॉपर्टीज जो हैं एक ही बात पर टिकी हुई हैं कि जो कण के जो साइज हैं वो किसका ज़्यादा है, किसका कम है, किसकी वजह से हमें नेकेड आई से दिखाई देगा और कौन टिंडल इफेक्ट बनाएगा। तो सिर्फ और सिर्फ साइज पे बात हो रही है, और अगर साइज बड़ा है मतलब सस्पेंशन है तो मतलब ये आसानी से वो नहीं घुल पाएगा और वो आसानी से अलग भी हो जाएगा using filtration. So thank you so much everyone, I hope you liked it.